बहुत ही ज़बरदस्त पाउडर बनाना सिखाऊँगा घर पे देसी ये दोस्तों ताकतवर, आप इसको प्रोटीन पाउडर भी कह सकते हो या फिर ऐसा पाउडर भी कह सकते हो जो कि अंदर वाली शक्ति को पुरुषों में बढ़ाने में मदद करता है। सेवन इसका आप दूध के साथ भी कर सकते हो, गाय का दूध हो, भैंस का हो कि बकरी का हो। जी हाँ दोस्तों, कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ता है, या फिर पानी के साथ भी कर सकते हो। बड़ी ही महत्वपूर्ण वीडियो रहने वाली है। इस चूर्ण को बनाने के लिए हम पंद्रह जड़ी बूटियों का प्रयोग करेंगे, तो वीडियो को ध्यानपूर्वक अंत तक अवश्य देखें, क्योंकि इससे महत्वपूर्ण वीडियो पुरुषों में शक्ति ताकत बढ़ाने के लिए, नीचे वाले केले को सांड जैसा मजबूत करने के लिए। इसके अलावा दोस्तों जोड़ों का, घुटनों का दर्द घर में किसी को रहता है, आंखों की रोशनी कमज़ोर है, कुछ भी काम करने का मन नहीं करता है, ऐसे पुरुषों और महिलाओं के लिए भी ये चूर्ण बहुत ही फायदेमंद है। तो वीडियो को ध्यानपूर्वक अंत तक अवश्य देखें, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें, है ना। हमें कुछ भी लाइक करने के पैसे नहीं मिलते हैं, बस हमारा मोटिवेशन अप हो जाता है अगर आप हमारी वीडियोस को लाइक करते हैं, पसंद करते हैं। साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन घंटे के बटन को दबाने के बाद ऑल पे क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि जब भी मैं अपने चैनल पे एक नई वीडियो अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन आपको आपके मोबाइल में तुरंत एक सेकंड के भीतर मिल जाए। दोस्तों सबसे पहली औषधि हमने यहाँ पे लिया मखाना, जो कि कार्बोहाइड्रेट्स का सबसे ज़्यादा मात्रा में स्रोत होता है। अगर आपके शरीर में ताकत, चुस्ती, फुर्ती, सफूर्ति की कमी है तो मखाने से बेहतरीन कुछ नहीं हो सकता। फास्टिंग में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। हाई क्वालिटी फाइबर और प्रोटीन भी इसके बीच में प्रचुर मात्रा में होता है। आने वाले समय में ताकत बढ़ाने वाले आयुर्वेदिक जड़ी बूटियां, जिसका नाम है ऊर्जा शक्ति चूर्ण, वो हम पांच लोगों के घर में फ्री में भिजवाने वाले हैं। तो अगर आप भी फ्री में पाना चाहते हैं तो उसके लिए करना क्या है, आपको सबसे पहले वीडियो को लाइक करें, एक मित्र के साथ व्हाट्सएप पे शेयर करें, कम से कम, ज़्यादा करेंगे तो और भी अच्छी बात है। और दोस्तों हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना बिल्कुल भी ना भूलें और घंटे को ज़रूर दबाएं, बेल आइकन को। उसके बाद में नीचे आपको कमेंट में लिख के बताना है कि सबसे ज़्यादा भारत में अच्छी आयुर्वेदिक कंपनी आपको कौन सी और क्यों लगती है, क्यों लिखना बहुत महत्वपूर्ण है। तो आने वाले वीडियोज़ में हम आपका लकी विजेताओं का जो नाम है वो घोषित करेंगे और घर पे भिजवा देंगे। अब यहाँ पे मैंने क्या किया था, मखानों को भूनने के बाद में मैंने अलग एक प्लेट में निकाल लिया था उनको, और अलग प्लेट निकालने के बाद में मैंने क्या किया था, वहीं पे जो कढ़ाई होती है हमारी, पैन जो होता है, उसके बीच में दोस्तों यहाँ पे मैंने बादाम और काजू को ड्राई रोस्ट किया है। अब बादाम मैंने लिए हैं पंद्रह से बीस, काजू भी मैंने पंद्रह से बीस लिए हैं। तो दोनों को ड्राई रोस्ट करने के बाद में इस तरह से अच्छे से बीच में आप पिस्ता भी मिला सकते हैं, जो हमारा होता है ना पिस्ता, वो भी आप थोड़ा सा मिला सकते हैं, एकदम ऑप्शनल है, ज़रूरी नहीं है इसके बीच में, लेकिन हाँ टेस्ट के लिए बेहद ही फ़ायदेमंद होता है और विटामिन, मिनरल्स, एंटीऑक्सीडेंट से प्रचुर मात्रा में दोस्तों उसके बीच में पाए जाते हैं।
यहाँ पे आप देख सकते हैं ये बीज मैंने लिए हैं 20 ग्राम की मात्रा में। इसको पंपकिन सीड्स भी कहते हैं। आपके गाँव में, आपके शहर में इसको क्या कहते हैं? बहुत ही महत्वपूर्ण ताकत सांड जैसी शक्ति बढ़ाने वाले बीज हैं ये। नीचे लिख के ज़रूर बताएँ कि आपके गाँव में, आपके शहर में इन बीजों को क्या कहते हैं। दोस्तों, कई लोग इसको कद्दू के बीज भी कहते हैं, लेकिन ये शायद कद्दू के बीज नहीं हैं। इनके बीच में प्रोटीन हाईएस्ट क्वालिटी का पाया जाता है, मतलब कि जो चिकन होता है या मीट होता है उससे भी ज़्यादा हाईएस्ट क्वालिटी का प्रोटीन ये पंपकिन सीड्स के बीच में पाया जाता है। प्रोटीन की भी क्वालिटीज़ होती हैं, है ना? सभी प्रोटीन एक जैसे नहीं होते हैं। बहुत लोग आपको बोलते होंगे कि 20 ग्राम 22 ग्राम एक स्कूप में हमें प्रोटीन मिलता है, लेकिन क्या आपने कभी उनसे पूछा है कि कौन सी क्वालिटी का प्रोटीन है वो? अब वो जो दूध होता है वो ए वन गाय के मिल्क से बनाया गया या ए टू गाय के मिल्क से बनाया गया है ना? ये सवाल आप लोग नहीं पूछते हैं और लोगों में अवेयरनेस भी नहीं है। उसी के कारण पूरी मनुष्य जाति का सत्यानाश हो रहा है शरीर का। हार्ट अटैक जल्दी आते हैं, मृत्यु जल्दी होती है। तो इससे बचने के लिए बेहद ही महत्वपूर्ण है कि आप चीज़ों की अच्छे से रिसर्च किया करें। अब मैंने यहाँ पे थोड़ी सी काली मिर्च ली है 15 ग्राम की मात्रा में, उसको भी यहाँ पे मैं इस तरह से ड्राई रोस्ट कर लूँगा। ब्लैक पेपर यानी कि काली मिर्च, जिनके नीचे वाली लकड़ी की नसें पूरी तरह से ख़त्म हो चुकी हैं हिला हिला के, ऐसे पुरुषों के लिए, ऐसे नौजवान युवाओं के लिए काली मिर्च ब्लड सर्कुलेशन को आपके नीचे वाली नसों में बढ़ाने में मदद करती है और बहुत ही ज़बरदस्त बेहतरीन तरीके से शक्ति देने में मदद करती है। पाँच से छः यहाँ पे कार्डेमम यानी कि इलायची जो होती है वो भी मैंने इसके बीच में मिलाई है। कार्डेमम एक तो स्वाद के लिए भी बेहद ही लाभकारी होती है और साथ में केले के लिए भी, आपका जो केला है ना दोस्तों, उसके लिए भी बड़ी लाभकारी होती है। तो ये चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि क्वांटिटी में आपको जितनी जितनी बता रहा हूँ उतनी ले करके आपको ड्राई रोस्ट करना है। ड्राई रोस्ट यानी कि इनको मैं भून इसलिए रहा हूँ क्योंकि हम इसका पाउडर बनाएंगे अभी, और पाउडर बनाने के लिए जो इसकी शेल्फ लाइफ होती है यानी कि ये लंबे समय तक टिकती हैं जब आप इसको धीमी आंच पे भून लेते हैं। अगर आप इसको बिना भुने पाउडर बनाएंगे तो होता क्या है, ये लंबे समय तक नहीं चलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे अखरोट की गिरी ली है, दो अखरोट की गिरी मैंने यहाँ पे निकाल ली है। आपको भी इस तरह से दो अखरोट की गिरी निकाल लेनी है और अखरोट की गिरी निकालने के बाद में इस तरह से आपको इनको भी ड्राई रोस्ट कर लेना है। ध्यान रखिए अखरोट अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए। अच्छी क्वालिटी के अखरोट का मेरा मतलब ये है कि मार्केट में आपको जो लाइट ब्राउन कलर के अखरोट मिलते हैं ना, जो उंगलियों से ही टूट जाते हैं, दीवार में मारने की, पटकने की, पत्थर से तोड़ने की जिनको ज़रूरत नहीं पड़ती है, उनमें ऑयल कंटेंट प्रचुर मात्रा में होता है। अब आप देख सकते हैं सभी जड़ी बूटियां यहाँ पे मैंने भून ली हैं, जितनी भी चीज़ें थी, मखाने भी भून लिए हैं, काजू भी भून लिए हैं, आलमंड भी भून लिए हैं, उसके बाद में अखरोट भी भून लिए हैं, काजू, पिस्ता, सब कुछ हमने यहाँ पे भून करके, काली मिर्च भी भून करके रख दी है। तो अब हम क्या करेंगे, प्रोसेस की तरफ जाएंगे। अब ये सारी जड़ी बूटियाँ नहीं हैं, इसके बीच में हम कोर, कुछ और आयुर्वेदिक जड़ी बूटियाँ जो कि आपको बड़ी आसानी से पतंजलि के स्टोर पे या पंसारी की दुकान पे मिल जाती हैं या हिमालय बैद्यनाथ, हर जगह मिल जाती है, वहाँ से आपको लेकर के आनी है और उसके बाद में इनका आपको सेवन करना शुरू कर देना है। कैसे आपको करनी है वो बताने से पहले सबसे पहले तो आप देख लीजिए यहाँ पे मैं कितनी कितनी क्वांटिटी में क्या क्या चीज़ें ऐड कर रहा हूँ। मखाने मैंने 20 ग्राम की मात्रा में लिए हैं तो आपको भी उतनी ही ग्राम की मात्रा में लेने हैं। बाकी मैंने आपको चीज़ें बता दी थी वीडियो के शुरुआती समय में कि मैंने कौन कौन सी क्वांटिटी में यहाँ पे क्या क्या चीज़ मिलाई है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जितनी भी चीज़ें हमने यहाँ पे ऐड की हैं, हम सभी की सभी चीज़ों को कोशिश करेंगे धीरे धीरे करके पीस लें। और अगर एक बार में आपका सामान पूरा मिक्सी ग्राइंडर में ना आए तो ज़बरदस्ती ना करें। आप क्या करें धीरे धीरे करके दोस्तों इसको पीस लें। इस तरह से मैं आपको दिखाता हूँ। आ हा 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 आ हा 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 क्या पाउडर बन करके तैयार हुआ है दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं। इतनी अच्छी कंसिस्टेंसी आई है कि मैं क्या ही कहूँ आपको। अब आप मुझे एक बात बताइए कि इस पाउडर को आप अपने बच्चों को घर पे खिला सकते हैं कि नहीं खिला सकते हैं? नीचे लिख के ज़रूर बताना कमेंट बॉक्स में दोस्तों। आप मुझे दूसरी बात बताइए, इस पाउडर में हमने कौन सी ऐसी चीज़ का इस्तेमाल किया जो कि हमारे शरीर में बच्चों को, नौजवानों को या बूढ़ों को नुकसान कर सकती है? मुझे पता है कि आप एक भी चीज़ का नाम नहीं ले पाएंगे। अब क्या करना है, पतंजलि स्टोर पे आपको जाना है, वहाँ से आपको लेकर के आना है अश्वगंधा और सफ़ेद वाली मुसली जो होती है, दोनों का पाउडर। वो आपको कितना मिलाना है वो मैं आपको अभी बताऊंगा, लेकिन उससे पहले अभी हमारा पाउडर बन करके तैयार नहीं हुआ है, तो यहाँ पे हम खजूर भी ले लेंगे और खजूरों का छिलका उतार लेंगे। अब वो जो आपने पाउडर बनाया ना दोस्तों, उसके बीच में आपको क्या करना है, मान लीजिए अगर वो आपका पाउडर 100 ग्राम की मात्रा में बन करके तैयार हुआ है तो उसमें आपको 50 ग्राम की मात्रा में मिलाना है अश्वगंधा का पाउडर, जो कि पतंजलि से मिलेगा या किसी भी कंपनी से। यार मैं यहाँ पे प्रमोट नहीं कर रहा हूँ किसी को, आप बैद्यनाथ का लाओ, हिमालय का लाओ, बट मुझे पर्सनली पसंद है पतंजलि की कुछ चीज़ें पसंद है मुझे, कुछ चीज़ें पसंद नहीं हैं। जैसे उनका हनी मुझे इतना पसंद नहीं आया जितना मुझे ईशा वालों का हनी पसंद आया। तो ये डिपेंड करता है, मैं प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ किसी का भी यहाँ पे। तो आपको क्या करना है, 50 ग्राम की मात्रा में सफ़ेद मुसली भी उस पाउडर के बीच में मिला करके ये दोनों जड़ी बूटियाँ आपको डब्बे को कांच के बीच में, कांच के डब्बे में पाउडर को स्टोर करके रख देना है। और इस तरह से खजूर का भी अलग से आपको दरदरा पाउडर बना लेना है। ये जो खजूर का पाउडर है ना, इसको अलग डब्बे में आप स्टोर करके रखेंगे, सेम डब्बे में आपको नहीं डालना है, ये चीज़ का ध्यान रखें दोस्तों। इसके अलावा सबसे महत्वपूर्ण बात, खजूर के बीच में हाईएस्ट क्वालिटी का कैल्शियम, प्रोटीन, फाइबर पाया जाता है। इस तरह से आप चाहें तो मिला भी सकते हैं और अलग डब्बे में स्टोर करके भी रख सकते हैं, नुकसान कोई नहीं होता है। शेल्फ लाइफ तीन से चार दिन बस कम हो जाएगी, बाकी नुकसान कोई नहीं है। अगर आप अलग अलग डब्बों में सर्दियों में स्टोर करके पाउडर रखोगे ना, तो शेल्फ लाइफ में आपको बताऊं कम से कम, कम से कम मैं आपको बता रहा हूं कि एक से डेढ़ महीना ये चल जाएगा। और अगर आप अलग अलग डब्बे में स्टोर करके नहीं रखेंगे तो इसकी जो शेल्फ लाइफ है वो मान के चलिए आपकी पंद्रह से बीस दिन ही रहेगी। तो बस इतना सा फ़र्क पड़ जाता है। तो बेटर यही रहेगा कि आप कांच का डब्बा अलग लेकर के आएँ और उसमें स्टोर करके रख लें। अब आइए बात करते हैं इसका सेवन आपको कैसे करना है दोस्तों। एक चम्मच पूरा बड़े वाला, ये जो हमारा चूरन बन करके तैयार हुआ है, जो चम्मच आप लाइव वीडियो में देख रहे हो ना, इस चम्मच को आपको डाल देना है उसके बीच में, दूध के बीच में। ठीक है, दूध आप गाय का भी ले सकते हो, भैंस का भी ले सकते हो, बकरी का भी ले सकते हो, या आपकी जो वो है उसका भी निकाल सकते हो दोस्तों। तो दूध लेने के बाद में आपको क्या करना है कि इसको धीमी आंच पे पकाना है ताकि ये फट ना जाए। उसके बाद में आप जैसे ही इसको ठंडा कर लेंगे, थोड़ा गुनगुना बचेगा, इसमें एक चम्मच पाउडर आप पहले भी मिला सकते हैं गर्म करते समय या बाद में भी मिला सकते हैं, आपकी मर्ज़ी है, एकदम ऑप्शनल है ये। थोड़ी सी दालचीनी का पाउडर भी इसके बीच में मिलाएंगे तो बेहद ही तरीके से ये लाभकारी होता है, फ़ायदेमंद होता है। दोस्तों मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगा कि जब आप ये बना रहे हैं ना दूध को, तभी पाउडर को एक चम्मच की मात्रा में इसके बीच में मिला करके पकाएं। आप बाद में अगर लेते हैं तो ये थोड़ा सा डाइजेस्ट करने के लिए मुश्किल हो जाता है क्योंकि हैवी होता है, बहुत ताकतवर है ना ये। आपको पता है आपके केले को ताकत करेगा तो ताकतवर तो होगा ही, ये ताकत देगा केले को, है ना। तो ध्यान रखें इस चीज़ का कि आपको पहले मिला लेना है इस तरह से। आपका ये पाउडर आप दूध देख सकते हैं बन करके रेडी हो गया है। गार्निशिंग करने के लिए बादाम का पाउडर बना करके ऊपर से गार्निशिंग करिए, या फिर अखरोट का पाउडर बना लीजिए, पिस्ता का पाउडर बना लीजिए और इसका सेवन करना शुरू करिए। देखिए फिर असली शक्ति किसको कहते हैं, चुस्ती फुर्ती किसको कहते हैं, तो आपको पता लगेगा असली। वो जो लोग कहते हैं ना ये प्रोटीन पाउडर खाओ तो वो खाओ तो वो खाओ, आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताना कि हमारा प्रोटीन पाउडर अच्छा था कि जो आप मार्केट से ख़रीद करके महंगे महंगे प्रोटीन पाउडर लाते हैं जिनके बीच में पता नहीं दुनिया जहान के कौन से केमिकल्स मिलाए जाते हैं, वो अच्छा ज़रूर बताना। और मित्रों को शेयर करना ये वीडियो बिल्कुल भी ना भूलें। क्या पता किसी और मित्र का भी केला आ, उसकी जो धर्मपत्नी है वो खुश हो जाए। तो दूसरों की जो मदद करता है ना दोस्तों, ऊपर वाला उनकी ज़रूर मदद करता है। बाकी ये जो दूध है ना, ये खून की कमी, कैल्शियम की कमी, कमज़ोरी, थकान, आलस्य को भगाने में मदद करेगा, चेहरे पे ओज, तेज और नूर भी बढ़ाएगा। धन्यवाद।